नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी चैनल पे। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष एवं पूर्व मुख्यमंत्री श्री अखिलेश यादव जी ने कहा है कि भाजपा के पास नफरत के सिवाय और कुछ नहीं है। वे इसी की राजनीति करते हैं। वे भाईचारा और गंगा जमुनी संस्कृति को खत्म करना चाहते हैं। भाजपा ने लोगों का हक और सम्मान छीना है और अपमानित किया है। इस बार 2022 के होने वाले चुनाव ऐतिहासिक होगा। इसमें भाजपा की ऐतिहासिक हार होगी। अखिलेश यादव जी आज लखनऊ के रमाबाई अंबेडकर मैदान में जनवादी पार्टी सोशलिस्ट की जनवादी जनक्रांति महारैली को मुख्य अतिथि के रूप में संबोधित कर रहे थे। जनवादी पार्टी सोशलिस्ट के अध्यक्ष डॉक्टर संजय चौहान ने अपने समर्थकों से अपील करते हुए कहा था कि भाजपा को सबक सिखाने के लिए श्री अखिलेश यादव जी को मुख्यमंत्री बनाना जरूरी है। भाजपा वोट लेती है, हिस्सेदारी नहीं देती है। भाजपा सामाजिक न्याय नहीं चाहती है। अखिलेश जी ने हमारे समाज को सम्मान दिया है। भाजपा नहीं चाहती है कि चौहान समाज का कोई नेता हो। श्री अखिलेश यादव जी ने कहा है कि आज नारा यही है कि भाजपा हटाओ प्रदेश बचाओ, नहीं चाहिए भाजपा। इस सरकार से हर वर्ग के लोग दुखी है। इतना दुख और तकलीफ किसी सरकार ने नहीं दी। भाजपा ने जनसामान्य को परेशान कर दिया है। बाबा साहब ने जो सपना देखा था वो पूरा नहीं हुआ। खुशहाली का सपना तब पूरा होगा जब आपकी सरकार बनेगी। उन्होंने कहा, चौहान समाज विकास के बहुत पीछे छूट गया, भाजपा ने उसे पीछे कर दिया है। उन्होंने चौहान समाज के साइकिल को जिताने की अपील की थी। अखिलेश यादव जी ने कहा कि भाजपा ने किसानों को धोखा दिया है, धान की लूट की गई है, किसानों को धान की कीमत नहीं मिली, खाद का अभाव है, बिजली महंगी, डीजल महंगा, बीज महंगा, गन्ना किसान का बकाया नहीं मिला है। किसानों के हित में समाज समाजवादी सरकार मंडियां बना रही थी। समाजवादी सरकार में बेहतर मंडियां की व्यवस्था होगी। अखिलेश यादव जी ने यह भी वादा किया है कि समाजवादी सरकार बनेगी, समाजवादी सरकार में हम बेहतर मंडिया मंडियों की व्यवस्था करेंगे। भाजपा बताए किसानों के लिए क्या किया। तीन काले कानून वापस हुए पर एमएसपी नहीं मिली है। जनवादी जनक्रांति महारैली में जनवादी पार्टी सोशलिस्ट के प्रदेश अध्यक्ष श्री राम सुरेश चौहान, समाजवादी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष श्री नरेश उत्तम पटेल, साथ ही बहुत सारे नेतागण मौजूद थे। और अखिलेश यादव जी ने जनता को का, काफ़ी बड़ी बात बताई थी कि 2022 में समाजवादी पार्टी को मौका दो और समाजवादी पार्टी आपके लिए बहुत कुछ करेगी।
दोस्तों, अखिलेश यादव जी को 2022 के चुनाव में जिता के फिर से उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री बनाना है। दोस्तों, अगर ये जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों नमस्कार।